CBSE Worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 9 maths का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है Number Systems, उसकी exercise 1.3 डिस्कस करेंगे। इससे पहले की एक्सरसाइज की वीडियो अपलोड हो चुकी है, डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। Question number 1, write the following in decimal form and say what kind of decimal expansion each has. तो यहाँ जो आपको फ्रैक्शंस दिए हैं इनको सबसे पहले डेसिमल फॉर्म में लिखना है, फिर किस तरीके का decimal expansion है वो भी आपको बताना है। तो चलिए कर लेते हैं। फर्स्ट वाला 36/100। भाई सिंपल सी बात है, 100 से कोई नंबर डिवाइड हो रहा है, 100 में दो जीरो होते हैं, तो रूल आपने पढ़ा होगा राइट से दो डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा, यानी पहले डिजिट 6, उसके बाद 3, उसके बाद डेसिमल लगेगा। तो ये आपका हो जाएगा 0.36। अब किस तरीके का decimal expansion है, तो आपने पढ़ा होगा कि एक decimal expansion कुछ टर्म के बाद टर्मिनेट हो जाता है, यानी एंड हो जाता है, और कुछ ऐसे होते हैं जो टर्मिनेट नहीं होते, चलते जाते हैं, जिसे हम नॉन टर्मिनेटिंग कहते हैं। अब नॉन टर्मिनेटिंग में भी दो तरीके के होते हैं, एक नॉन रिपीटिंग होते हैं, यानी चलते चले जा रहे हैं और अपने आप को रिपीट भी नहीं कर रहे हैं, और एक रिपीटिंग होते हैं, यानी वही सेट ऑफ digits बार बार रिपीट कर रहे हैं। अब यहाँ देखो 0.36, 6 पे आके खत्म हो गया, आगे कुछ नहीं है, तो ये कैसा हो गया, टर्मिनेटिंग हो गया। तो आप लिखोगे this decimal expansion is terminating. अब सेकंड वाला देखो 1/11, इसको करने के लिए प्रॉपर डिवाइड करना पड़ेगा। तो डिविडेंड हमारा 1 है, डिवाइजर हमारा 11 है। अब 1 11 से डिवाइड होगा नहीं, इसीलिए हमको डेसिमल लगाना पड़ेगा। डेसिमल के पहले 0 हमेशा लगाया जाता है, तो ये हमने डेसिमल लगा दिया। तो डेसिमल लगाने से एक 0 यहाँ पर आ गया। अभी ये डिवाइड नहीं होगा तो एक 0 और यहाँ उतारेंगे। अब यहाँ पर ये 100 हो गया, तो 11 नाइन ज़ा 99 होता है, ये 1 बच गया। अब डेसिमल लग चुका है, इसीलिए हम एक 0 तो बढ़ा ही सकते हैं, लेकिन काम नहीं बनेगा, तो एक 0 यहाँ लगा के एक और 0 उतारेंगे। 11 नाइन ज़ा 99, माइनस करें 1 बचा। और डेसिमल लग चुका है इसलिए 0 लगा सकते हैं, काम नहीं बनेगा, एक 0 यहाँ लगा के एक 0 और उतार लेंगे। 11 नाइन ज़ा 99। देख रहे हो चीज़ें रिपीट करती जा रही हैं, बार बार वही 1 रिमाइंडर बच रहा है और फिर हमको दो जीरो लगाना पड़ रहा है, फिर 9 से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है। यहाँ भी देखोगे फिर से आ गया आपका 1 रिमाइंडर। तो ये देखो डेसिमल के बाद 0 9 0 9 0 9 बार बार रिपीट कर रहा है, इसका मतलब इसी तरह से रिपीट करता चला जाएगा। तो 1/11 को हम क्या लिख सकते हैं, 0.09 बार, जो चीज़ बार बार रिपीट कर रही है उसके ऊपर बार। अभी किस तरीके के decimal expansion है ये भी आपको बताना है। तो देखो टर्मिनेट नहीं हो रहा, चलता चला जा रहा है 0 9 0 9 0 9 और 0 9 रिपीट भी कर रहा है, यानी नॉन टर्मिनेटिंग, टर्मिनेट नहीं हो रहा, एंड नहीं हो रहा है, बट रिपीटिंग, लेकिन इसके दो डिजिट जो है वो रिपीट कर रहे हैं बार बार। तो ये आपको लिख देना है, this decimal expansion is non terminating repeating. Third वाला पार्ट है 4 1/8, तो ये मिक्स फ्रैक्शन में है, इसको पहले इम्प्रॉपर में बदलना पड़ेगा तब आगे सॉल्व करेंगे। कैसे बदला जाता है आप जानते ही होंगे कि डिनोमिनेटर होल वाले पार्ट से मल्टीप्लाई होगा, 4 एट ज़ा 32, और न्यूमरेटर वाले पार्ट से ऐड होगा, यानी 33 हो जाएगा, 33/8 ये हो जाएगा।
तो आई होप इसको आपने नोट डाउन कर लिया होगा, मैं इसको हटा देता हूँ। तो फोर वन अपॉन एट को थर्टी थ्री अपॉन एट लिख सकते हैं। अब थर्टी थ्री को एट से डिवाइड कर लो, एट फोर ज़ा थर्टी टू होता है, माइनस किया वन बचा, डेसिमल लगाएंगे जीरो उतारेंगे, एट वन ज़ा एट माइनस किया टू बचा, फिर यहाँ जीरो लगाएंगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन माइनस करेंगे फोर बचा, जीरो लगाएंगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, रिमाइंडर आ गया हमारा जीरो। अब आगे सॉल्व नहीं हो पाएगी क्योंकि रिमाइंडर जीरो आ गया, तो ये डेसिमल क्या हो जाएगा फोर पॉइंट वन टू फाइव। तो आप सिंपल लिख दोगे फोर वन अपॉन एट ये इक्वल होगा फोर पॉइंट वन टू फाइव के। अभी फाइव पे आके एंड हो जा रहा है, आगे कुछ सॉल्व नहीं करना, यानी ये टर्मिनेट कर जा रहा है, तो यही आपको लिख देना है, this decimal expansion is terminating. Fourth वाला थ्री अपॉन थर्टीन, थ्री को थर्टीन से डिवाइड कर लेंगे, डिवाइड होगा नहीं इसीलिए डेसिमल लगा के जीरो बढ़ाना पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट ये हमने लगा दिया, तो जीरो बढ़ गया, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, यहाँ से फोर रिमाइंडर बचा, जीरो लगा देंगे, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन होता है, यहाँ से वन रिमाइंडर बच गया, फिर जीरो लगाएंगे, अभी भी डिवाइड नहीं होगा इसीलिए एक जीरो यहाँ लगा के एक और जीरो बढ़ाना पड़ेगा। थर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी वन होता है, माइनस किया नाइन बचा, जीरो लगा लिया। थर्टीन सिक्स ज़ा सेवेंटी एट होता है, यहाँ से ट्वेल्व रिमाइंडर बच जाएगा, एक जीरो बढ़ा लेंगे। थर्टीन नाइन ज़ा वन हंड्रेड सेवनटीन होता है, माइनस किया थ्री बच गया। अब एक चीज़ आप ध्यान रखना कि हम किसको डिवाइड कर रहे थे, डिविडेंड क्या था, थ्री था, थ्री को ही तो डिवाइड कर रहे थे थर्टीन से। अगर डिवीजन करते टाइम कभी भी जो रिमाइंडर है वो डिविडेंड ही आ जाए, यानी थ्री को ही हम डिवाइड करना स्टार्ट कर रहे थे और एक पॉइंट आया यहाँ पर जो रिमाइंडर है वो भी थ्री ही बचा, तो समझ लेना कि अब आगे भी हम डिवाइड करेंगे तो ये चीज़ रिपीट करेगी, क्योंकि थ्री बचा, फिर से आप यहाँ जीरो लगाओगे, फिर टू से डिवाइड करोगे ट्वेंटी सिक्स आएगा, वही सारी चीज़ें कहानी रिपीट करेगी। तो बस यही देख लेना है कि हम थ्री को डिवाइड करना स्टार्ट कर रहे थे और रिमाइंडर ही हमारा थ्री आ गया, तो अब आगे हम करेंगे तो यही साइकिल रिपीट करती जाएगी, यानी यही जो डिजिट हमारी आई है two three zero seven six nine ये रिपीट करेगी। तो आप यहाँ ऐसे डॉट डॉट लगा दोगे कि ये कहानी इस तरह चलती चली जाएगी। तो थ्री अपॉन थर्टीन को हम क्या लिख सकते हैं, zero point two three zero seven six nine, इसके ऊपर ये पूरा बार। अब देखो यहाँ पर ये बार बार रिपीट करता जाएगा, हर बार यही होगा, कुछ स्टेप के बाद रिमाइंडर थ्री आ जाएगा, फिर उसी तरह साइकिल रिपीट करती जाएगी, यानी ये टर्मिनेट नहीं कर रहा, कहीं एंड नहीं हो रहा है। लेकिन ये जो आपकी डिजिट्स हैं two three zero seven six nine, ये बार बार रिपीट करेंगी, तो नॉन टर्मिनेटिंग यानी एंड नहीं कर रहा लेकिन रिपीट कर रहा है, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग। तो अब लिखोगे this decimal expansion is non terminating repeating. Fifth वाला देखो टू अपॉन इलेवन, सेकंड वाले में देखो हमने वन अपॉन इलेवन को सॉल्व किया था, यहाँ पर टू अपॉन इलेवन है। अच्छा टू अपॉन इलेवन को हम क्या लिख सकते हैं, two multiply by one upon eleven, इस तरह लिख सकते हैं, यानी जो वन अपॉन इलेवन आया होगा उसी में टू से मल्टीप्लाई कर दो। तो फिर से पूरी कहानी लिख के दिखाने की जरूरत नहीं है, आपको स्मार्ट वर्क यहाँ पर करना है। आप सिंपल लिखोगे from second one upon eleven equal zero point zero nine bar. Now अब क्या होगा, ये टू अपॉन इलेवन को हम क्या लिख सकते हैं, two multiply by one upon eleven, one upon eleven है क्या, जीरो पॉइंट जीरो नाइन बार। अब सिंपल बार को भूल जाओ, जीरो पॉइंट जीरो नाइन को टू से मल्टीप्लाई कर लो और डेसिमल के बाद जो दो डिजिट होगी उसके ऊपर आपको बार लगा देना है। तो टू नाइन आपका एटीन होता है, ये सिंपल आपका जीरो पॉइंट वन एट आ जाएगा और वन एट के ऊपर बार हमने लगा दिया, जीरो नाइन पे बार लगा था तो जीरो नाइन का डबल आपका एटीन होता है, ऐसे ही समझ सकते हो। तो जीरो पॉइंट वन एट बार हो गया। अब बार लगा है, इसका मतलब वन एट बार बार रिपीट करेगा, कहीं एंड नहीं करेगा लेकिन रिपीट करेगा। तो ये आपको लिख देना है। This decimal expansion is not terminating repeating. Six वाला देख लेते हैं, three twenty nine divided by four hundred. अब थ्री ट्वेंटी नाइन फोर से डिवाइड होगा नहीं, डेसिमल लगा के जीरो बढ़ाना पड़ेगा, तो ये हमने बढ़ा लिया। अब आपको हिट एंड ट्रायल वाला मेथड लगा के चेक करना है कि किससे ये डिवाइड होगा, कितने टाइम्स ये जाएगा। इसमें आप मोटा मोटा अंदाज़ा इस तरह लगा सकते हो कि जीरो से हटा दो तो ये फोर हो गया, फोर एट ज़ा थर्टी टू होता है। अगर मान लो ये जीरो जीरो होता, थर्टी टू हंड्रेड को फोर हंड्रेड से डिवाइड करें तो जीरो जीरो चला जाएगा, फोर एट ज़ा थर्टी टू हो गया, यानी एट टाइम्स जाएगा। एट टाइम्स कितना होगा, थर्टी टू हंड्रेड माइनस किया हमने, ये नाइन्टी बच गया, डेसिमल लगा है इसलिए हम जीरो अपने से बढ़ा सकते हैं। फोर टू ज़ा एट होता है तो ये टू टाइम्स जाएगा, तो ये एट हंड्रेड हो गया, माइनस किया हंड्रेड बचा, एक जीरो बढ़ा देंगे, फोर टू ज़ा एट तो ये एट हंड्रेड हो गया, माइनस किया टू हंड्रेड बच गया, टू हंड्रेड डिवाइड होगा नहीं, एक जीरो और बढ़ा लेते हैं। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होता है, अगर जीरो जीरो हटा दो तो फोर और ट्वेंटी बचेगा, या सिंपल फोर हंड्रेड को फाइव से अगर मल्टीप्लाई करो, फोर हंड्रेड फाइव टाइम्स कितना होगा, टू थाउजेंड, माइनस किया हमारा रिमाइंडर जीरो आ गया। तो ये देखने से लग रहा था कि थ्री ट्वेंटी नाइन को फोर हंड्रेड से डिवाइड करना, लेकिन है सिंपल। तो रिमाइंडर हमारा जीरो आ गया, इसका मतलब अब कहानी खत्म, आगे कुछ डिवाइड नहीं होगा, कोई नंबर वगैरह रिपीट नहीं होगा। ये जो हमारा आ गया zero point eight two two five, बस इतना ही है, टर्मिनेट कर गया, एंड कर गया, फाइव पे आगे खत्म। तो अब लिखोगे three twenty nine upon four hundred equal है zero point eight two two five के। This decimal expansion is terminating, ये टर्मिनेट कर जा रहा है, एंड कर जा रहा है। क्वेश्चन नंबर वन हमारा हो गया। Question number two, you know that one upon seven equal zero point one four two eight five seven bar. Example five में वन अपॉन सेवन की वैल्यू निकाल के दिखाया गया है, तो वो आपने देखा होगा तो आप जानते ही होंगे। Can you predict what the decimal expansion of two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven? तो इनके आप decimal expansion को प्रिडिक्ट कर सकते हो, बता सकते हो without actually doing the long division, यानी डिवीजन नहीं करना, बिना डिवीजन किए ही क्या आप बता सकते हो। अगर बता सकते हो तो कैसे ही आपको बताना है। यहाँ हिंट भी दिया हुआ है, study the remainders while finding the value of one upon seven carefully. तो वन अपॉन सेवन जो कि एग्जाम्पल में दिया है, आपने निकाला होगा, तो वहाँ जो रिमाइंडर है उसको आपको स्टडी करना है। तो एग्जाम्पल फाइव में जाके देख सकते हो कि वन को सेवन से डिवाइड करेंगे तो जो रिमाइंडर्स आएंगे वो कुछ टाइम के बाद रिपीट करने लगेंगे। उसी के नीचे आपको रूल दिया हुआ है कि अगर रिमाइंडर रिपीट कर रहे हैं तो जो क्वोशेंट है उनकी भी कुछ सेट ऑफ digits बार बार रिपीट करेगी। इसीलिए देखो वन अपॉन सेवन की जो वैल्यू है उसके अंदर one four two eight five seven इसके ऊपर बार लगा है, यानी ये वो डिजिट है जो बार बार रिपीट करेंगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था क्या प्रेडिक्ट कर सकते हो, तो आप लिखोगे यस वी कैन प्रेडिक्ट. अब वन अपॉन सेवन का आपको दिया ही हुआ है तो डिवाइड करके दिखाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट चलिए हम टू अपॉन सेवन की वैल्यू निकालते हैं। टू अपॉन सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, two multiply by one upon seven. तो two multiply by one upon seven की जो वैल्यू है उसको ब्रैकेट में आप करके लिख देना zero point one four two eight five seven, इसके ऊपर बार। सिंपल बार को भूल के इसको मल्टीप्लाई कर लो और जो वैल्यू आए उसमें डेसिमल के बाद यहाँ जैसे बार लगा हुआ है तो जो डिजिट है उनके ऊपर बार लगा दो। तो सिंपल मल्टीप्लाई करोगे तो zero point two eight five seven one four आ जाएगा। तो डेसिमल के बाद जो सिक्स digits हैं उन पे बार लगा था तो हम यहाँ बार लगा देंगे।
इसी तरह थ्री अपॉन सेवन का निकाल लोगे, इसकी वैल्यू आएगी zero point four two eight five seven one, इसके ऊपर बार। फोर अपॉन सेवन की वैल्यू आ जाएगी zero point five seven one four two eight, इसके ऊपर बार। फाइव अपॉन सिक्स की आ जाएगी zero point seven one four two eight five, इसके ऊपर बार। सिक्स अपॉन सेवन का चलिए मैं आपको मल्टीप्लाई करके दिखा देता हूँ। तो सिक्स से बेसिकली आपको मल्टीप्लाई करना, बार हटा लो। सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू का टू यहाँ फोर कैरी, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और ये फोर, थ्री कैरी, सिक्स एट ज़ा forty eight, forty nine, fifty, fifty one, five carry, six to ज़ा ट्वेल्व, फाइव सेवनटीन का सेवन यहाँ वन कैरी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, वन आपका ट्वेंटी फाइव का फाइव यहाँ टू कैरी, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सेवन एट और फिर यहाँ डेसिमल है और जीरो है, तो आपका आ जाएगा zero point eight five seven one four two और इसके ऊपर बार। क्वेश्चन नंबर टू हमारा हो गया। Question number three, express the following in the form of p by q where p and q are integers and q not equal to zero. तो यहाँ जो आपको decimal expansion दिया हुआ है उसको p by q के फॉर्म में आपको लिखना है। जैसा कि आपको सिखाया गया उसी तरीके से आपको करना है। 0.6 बार, इसको कुछ लेट कर लो, कोई वेरिएबल मान लो, तो हम लेट कर लेते हैं, लेट x इक्वल 0.6। देखो सिक्स ऊपर बार यानी सिक्स रिपीट करता जाएगा, तो इस तरह से हम चार बार लिख देंगे और उसके बाद तीन डॉट लगा देंगे, यानी इस तरह ही चलता चला जाएगा। अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ एक डिजिट के ऊपर बार लगा हुआ है तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर दो डिजिट के ऊपर बार लगा होगा तो हंड्रेड से, यानी जितने डिजिट के ऊपर बार लगा होगा वन के साथ उतने जीरो आएंगे। तो यहाँ एक डिजिट है तो टेन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब लिखोगे मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाई टेन, तो ये हो जाएगा टेन एक्स और जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स इस तरह से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सिक्स एक पीछे आ जाएगा, यानी ये सिक्स पॉइंट सिक्स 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 और ये इस तरह रिपीट करता जा रहा है। अब ये जो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स इस तरह चलता चला जा रहा है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, डेसिमल से पहले वाले जो सिक्स है उसको अलग कर सकते हैं। ऐसे समझो अगर मेरे पास लिखा है सिक्स पॉइंट सिक्स, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ सिक्स प्लस जीरो पॉइंट सिक्स, भाई इसको सॉल्व करोगे तो सिक्स पॉइंट सिक्स ही आएगा। तो अगर सिक्स पॉइंट सिक्स लिखा है तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि ये वाला जो डेसिमल से पहले का सिक्स है उसको अलग कर लेते हैं। तो यही आपको करना है। टेन एक्स हो गया, इसको हम लिख सकते हैं six plus zero point six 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 six. अब ये रिपीट करता रहा, चाहे जितनी बार लिख दो। अब ये जो आपका लिखा है क्या यही नहीं है, और इसकी वैल्यू क्या है आपकी एक्स है, यानी इसकी जगह हम एक्स लिख सकते हैं। तो आप लिखोगे ten x equal six plus x. ये हमने क्यों लिखा, साइड में लिख भी सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, because x equal zero point six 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 और ये रिपीट करता जा रहा है। अब एक्स उधर चला जाएगा और टेन से माइनस हो जाएगा तो ये नाइन एक्स हो जाएगा इक्वल सिक्स, एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स अपॉन नाइन। इसको सॉल्व कर लोगे, थ्री से डिवाइड कर दोगे ऊपर नीचे, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई टू अपॉन थ्री। तो फर्स्ट वाला पार्ट आपका हो गया। सेकंड वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, जीरो पॉइंट फोर सेवन। देखो सेवन के ऊपर बार लगा है, यानी सेवन ही रिपीट करेगा बार बार, फोर रिपीट नहीं करेगा। अब यहाँ भी वही काम करेंगे, इसको लेट कर लेते हैं, let x equal zero point four seven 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 ही रिपीट कर रहा है बार बार। एक डिजिट के ऊपर बार लगा है इसीलिए टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाई टेन, तो ये टेन एक्स हो जाएगा, इक्वल टेन से मल्टीप्लाई हो रहा है, डेसिमल एक आगे बढ़ जाएगा, यानी four point seven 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 dot dot dot. अब इसको हम सेपरेट कर लेते हैं, ten x equal four plus zero point seven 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 dot dot dot.
अब यहाँ प्रॉब्लम क्या आएगी, इस तरह अगर आप कर लोगे तो देखो ये है आपका 0.777 इस तरह चलता चला जा रहा है। इसकी जगह आप x नहीं रख सकते क्योंकि x की जो वैल्यू है वो 0.4 उसके बाद 77 रिपीट कर रहा है। तो यहाँ हमने गलत तरीके से सेपरेट किया। हमको क्या चाहिए, देखो डेसिमल के बाद पहले एक 4 आए, फिर उसके बाद 7 7 रिपीट करे। यहाँ डेसिमल के बाद 7 आ गया, यानी इस वाले 7 को 4 बनाना है। कैसे बनाएंगे, अगर इस 7 में से 3 चला जाए तो 4 बन जाएगा। अब ये जाएगा कहाँ, ये जो हमारा 4 है ना इसी के साथ चला जाएगा, यानी 4 तो जाएगा ही, डेसिमल के बाद जो 7 है उसमें से 3 चला जाएगा, यानी 0.3 चला जाएगा 4 के साथ, तो 4.3 हो जाएगा। चलिए मैं करके दिखाता हूँ कि क्या करना है, कैसे करना है। तो इसको हम करेंगे 4.3 प्लस 0.4777 और ये रिपीट करता जाएगा, यानी 4.3 और 0.4777 इसको हम ऐड कर लें तो ये 7 तो सब 7 ही है, 3 और 4 आपका 7 आ जाएगा, 0.4.77 आ जाएगा, जो कि हमारा ये दिया हुआ है। अगर इस तरह से आप नहीं सोच पा रहे हो तो अभी मैं दूसरा मेथड बता दूंगा, वहाँ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। वैसे ये सिंपल ही है, आपको बस देख लेना है कि हमको बनाना क्या है। यहाँ डेसिमल के बाद 4 है, यहाँ हमको मिल गया डेसिमल के बाद 7, तो 3 और निकाल के जो 4 जा रहा था उसकी तरफ भेज दिया आपने, तो 4.3 हो गया, वरना वो 4 जाता यानी 4.0 जाता, अब 4.3 जा रहा है। बस इतनी सेटिंग करनी होती है। तो टेन एक्स इक्वल हो जाएगा 4.3, ये पूरा आगे वाला तो एक्स ही है, आप ब्रैकेट में लिख भी सकते हो because x equal 0.477। अब ये एक्स लेफ्ट साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ये नाइन एक्स हो जाएगा इक्वल 4.3, एक्स की वैल्यू आ गई 4.3 अपॉन नाइन, ये डेसिमल हटेगा नीचे आपका 0 लग जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ गई 43 अपॉन नाइन्टी। अब दूसरे मेथड की बात कर लेते हैं, उसमें हमको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सब्सट्रैक्शन वगैरह करना पड़ेगा। वही काम करोगे, x को आप 0.4777 इस तरह से मान लोगे, इसको आप इक्वेशन 1 मान लेना, फिर मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाई 10, तो ये आपका टेन एक्स हो जाएगा इक्वल 4.777 इस तरह चलता चला जाएगा। ये आपकी सेकंड इक्वेशन हो जाएगी। इस तरह डैश करके 2 लिख देना। अब सेकंड वाली इक्वेशन में से फर्स्ट वाली इक्वेशन को माइनस कर लो, लिख दोगे सब्सट्रैक्टिंग 2 फ्रॉम 1, तो क्या हो जाएगा टेन एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, और ये 4.777 इस तरह रिपीट करता जा रहा है minus zero point four seven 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 dot dot dot, इन दोनों को ऐसे ब्रैकेट में कर देना। ये आपका नाइन एक्स हो जाएगा, इसको सब्सट्रैक्ट करोगे तो आपका 4.3 आ जाएगा। यहाँ से एक्स की वैल्यू आपकी 4.3 अपॉन नाइन और ये डेसिमल हटेगा तो 0, इस तरह से आ जाएगा। तो इसमें बस आपको ये करना है कि टेन एक्स वाले तक तो हमारा सेम था कि 10 से मल्टीप्लाई करना है, तो टेन एक्स वाली जो इक्वेशन है उसमें से वन एक्स वाली इक्वेशन को माइनस कर देना है तो आपका आ जाएगा। ठीक है, अब थर्ड वाला है zero point zero zero one bar, यहाँ लेट कर लेंगे x equal zero point zero zero one. अब देखो 0 0 1 रिपीट कर रहा है तो 0 0 1, zero zero one, ठीक है, डॉट डॉट डॉट। अब यहाँ तीन डिजिट हैं जो कि रिपीट कर रहे हैं, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, थाउजेंड से, क्योंकि थाउजेंड में तीन जीरो होते हैं। Multiplying both side by thousand, तो ये हो जाएगा वन थाउजेंड एक्स इक्वल, देखो जीरो जीरो वन, ये जो डेसिमल है ये तीन डिजिट छोड़ के आगे आ जाएगा, यानी ये यहाँ आ जाएगा, तो zero zero one point zero zero one zero zero one. अच्छा, तो स्टार्टिंग में जीरो लगा, इसका कोई मतलब नहीं है, तो सिंपल आप लिख सकते हो one point zero zero one zero zero one zero zero one dot dot dot. अब डेसिमल से पहले जो वन लगा है उसको हम हटा सकते हैं, अलग कर सकते हैं, यानी one plus zero point zero zero one zero zero one zero zero one dot dot dot. अब ये जो वैल्यू है वो यही तो लिखा हुआ है और इसकी वैल्यू हमारी एक्स है, तो thousand x equal one plus x हो जाएगा। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, यहाँ रीज़न बता सकते हो, because x equal zero point zero zero one zero zero one zero zero one dot dot dot. ये एक्स उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो nine hundred ninety nine x equal one, x की वैल्यू आ गई one upon nine hundred ninety nine. तो ये थर्ड वाला पार्ट हो गया। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा कंप्लीट हो गया। class 9 में अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो उसके लिए मैं ओसवाल बुक्स को सजेस्ट करूंगा, ये काफी अच्छी बुक है। इसके अंदर आपको रिवीजन नोट्स मिल जाएंगे, इस तरह के माइंड मैप्स मिल जाएंगे, फिर अलग अलग टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं, जैसे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन हो गया, शॉर्ट आंसर हो गया, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हो गया, तो इस तरह से टॉपिक वाइज आपको अलग अलग टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यानी जो आपके एमसीक्यूज होते हैं वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसके अंदर आपके जो NCERT एग्जाम्पलर है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन हो गया, फिर जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अब कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी आएंगे तो वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसमें आपका केस बेस्ड हो गया, सब्जेक्टिव बेस्ड हो गया, तो इससे काफी अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। फिर चैप्टर के एंड पे आपको सेल्फ असेसमेंट पेपर मिल जाएगा। अगर आपको इस बुक को परचेज करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहां से, नहीं तो मेरा व्हाट्सएप चैनल है, इसको ओपन कर लो। यहाँ पे टॉप पे चैनल का नाम है, उस पर क्लिक कर दो, रीड मोर पे क्लिक करना है तो यहाँ आपको एक लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से परचेज कर सकते हो।
Question number four, express zero point nine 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 ये रिपीट करता जा रहा है in the form of P by Q. तो चलिए इतना कर लेते हैं। यहाँ हमको लेट करना पड़ेगा x equal zero point nine nine nine, ये चार बार लिख दो बहुत है, और डॉट डॉट लगा देना है। अब नाइन रिपीट कर रहा है यानी एक डिजिट, तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। Multiplying both side by ten we get, लिख दो चाहे ना लिखो बात वही है, तो ये टेन एक्स हो जाएगा equal nine point nine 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 dot dot dot. अब इस नाइन को अलग कर लो जो कि डेसिमल से पहले है, nine plus zero point nine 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 dot dot dot. ये जो हमारा है इसकी वैल्यू क्या है, एक्स है, तो टेन एक्स इक्वल हो गया नाइन प्लस एक्स। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, because x equal zero point nine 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 dot dot dot. X उधर जाएगा माइनस हो जाएगा तो नाइन एक्स हो जाएगा इक्वल नाइन, एक्स की वैल्यू क्या आ गई नाइन अपॉन नाइन, एक्स हमारा वन आ गया। अब यहाँ कमाल देखो हो क्या रहा है, आपसे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, are you surprise by your answer, क्या आप सरप्राइज हो गए? तो बिल्कुल सरप्राइज हो गए भैया, हमने एक्स को माना था zero point nine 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 ये माना था, यहाँ एक्स की वैल्यू वन आ रही है, दोनों ही एक्स है, इसका मतलब क्या है कि जीरो पॉइंट नाइन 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 इस तरह ये आपका जो रिपीट करता जाएगा ये वन के बराबर है। ये कैसे हो सकता है? तो ये कैसे हुआ उसको थोड़ा सा हम समझते हैं। अच्छा आप ये बताओ कि 0.9 किलोमीटर, इसको चलो मीटर में बदल लेते हैं, तो मीटर में बदलने के लिए हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा 900 मीटर, ठीक बात। अब 0.9 एक और 9 लगाए थे, 0.99 किलोमीटर, ये किसके बराबर होगा, फिर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो 990 मीटर हो गया।
एक और नाइन बढ़ा लेते हैं, zero point nine nine nine, तीन नाइन आ गया किलोमीटर, ये किसके बराबर होगा, 999 मीटर। एक और नाइन बढ़ा लेते हैं, zero point nine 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 kilometre, अभी कितना हो जाएगा, 999.9 मीटर। अब यहाँ हो क्या रहा आप देख रहे हो, अगर मैं 1000 मीटर से कंपेयर करूं तो 1000 मीटर यानी 1 किलोमीटर और 900 मीटर में कितने गैप है, 100 मीटर का गैप है। इसी तरह से 1 किलोमीटर यानी 1000 मीटर और 990 मीटर, इसके बीच में कितना गैप है, 10 मीटर। माइनस करके आप देख सकते हो 1000 मीटर और 999 मीटर, इसमें कितने गैप है, 1 मीटर का। और आगे आ जाओगे 0.1 मीटर। यानी हो ये रहा है कि जैसे जैसे हम 9 को आगे बढ़ाते चले जा रहे हैं, ये जो हमारा नंबर है वो 1 किलोमीटर के करीब चलता चला जा रहा है, इसके बीच का जो गैप है वो कम होता जा रहा है। पहले 100 मीटर, फिर 10 मीटर, फिर 1 मीटर, फिर 0.1 मीटर, इस तरह करते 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 एक टाइम ऐसा आएगा कहीं जाके बहुत दूर इन्फानाइट पे कि इसका गैप बिल्कुल जीरो हो जाएगा, यानी फिर वो 1 के बराबर हो जाएगा, 1 किलोमीटर के बराबर हो जाएगा। तो यही कहानी यहाँ पर हुई। ये जो 0.999 लिख के डॉट हमने लगाया, यानी चलता चला जाएगा, कहाँ तक जाएगा आप नहीं पकड़ सकते। तो जिसका कोई एंड ही नहीं है उस तरह चलता जाएगा, तो एक पॉइंट आएगा ये बिल्कुल ही बराबर हो जाएगा 1 के, इसके बीच का यानी 1 और इसके बीच का गैप बिल्कुल खत्म हो जाएगा और ये 1 के बराबर ही हो जाएगा। तो यही आपको करना था with your teacher and classmate discuss why the answer make sense. क्यों ये आंसर कोई मतलब निकाल रहा है, वरना 1 तो 1 ही के बराबर होगा ना, 1 0.999 के बराबर कैसे हो सकता है। तो कैसे होगा ये मैंने आपको बता दिया। इसका रीजन लिखना चाहो तो लिख सकते हो। Since 0.9999 dot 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 go forever, ये हमेशा चलता चला जाएगा। Hence there is no gap between 1 and 0.9999 dot dot dot. Therefore x equal 0.9999 dot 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 equal to 1 make sense, यानी इसका मतलब निकल रहा है। क्वेश्चन नंबर 4 हमारा हो गया। Question number 5, what can the maximum number of digits be in the repeating block of digits in decimal expansion of 1/17। यानी 1/17 का decimal expansion करें तो मैक्सिमम कितने डिजिट रिपीट कर सकते हैं, ये आपको बताना है। Perform the division to check your answer. तो 1 को आपको 17 से डिवाइड करना है, डेसिमल लगाना पड़ेगा 0 पॉइंट, यहाँ 0 हमने बढ़ा लिया, अभी भी डिवाइड नहीं होगा, एक 0 और लगा दो तो ये 0 आ गया। 17 फाइव ज़ा एट्टी फाइव होता है, 15 रिमाइंडर बचा, 0 लगा दिया। 17 एट ज़ा वन थर्टी सिक्स होता है, देखो टेबल याद होगा तो कितनी जल्दी कर पाओगे, तो कम से कम 20 तक तो टेबल याद होने चाहिए। यहाँ आपका 14 रिमाइंडर बचा, ये 0 हमने बढ़ा दिया, फिर से 8 टाइम्स जाएगा, 136 माइनस किया, 4 रिमाइंडर बचा, 0 लगाया, 2 टाइम्स जाएगा, 17 टू ज़ा थर्टी फोर, रिमाइंडर 6 बचा, 0 लगा देंगे। 17 थ्री ज़ा फिफ्टी वन होता है, 9 रिमाइंडर बचा, 0 लगा दिया। 17 फाइव ज़ा एट्टी फाइव होता है, 5 रिमाइंडर बचा, यहाँ पर हमने 0 बढ़ा दिया, 2 टाइम्स जाएगा ये 34 हो गया, 16 रिमाइंडर बचा, 0 बढ़ा देंगे। 17 नाइन ज़ा वन फिफ्टी थ्री होता है, रिमाइंडर 7 बचा, 0 बढ़ा दिया, फिर 4 टाइम्स जाएगा, 68 आ जाएगा, रिमाइंडर 2 बचा, 0 बढ़ा दिया, अब ये 1 टाइम्स जाएगा, 17 हो गया, रिमाइंडर 3 बचा, फिर 0 बढ़ा दिया, फिर से 1 टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर आपका 13 बचा, 7 टाइम्स जाएगा, 0 बढ़ा दिया हमने, 119 आ गया, 11 रिमाइंडर बचा, 6 टाइम्स जाएगा, 102 आ गया, 8 रिमाइंडर बचा, 4 टाइम्स जाएगा 68 आ जाएगा, 12 रिमाइंडर बचा, फिर ये 7 टाइम्स जाएगा तो 119 होता है, रिमाइंडर 1 बचा। अब जैसे ही 1 बचा तो एक चीज़ माइंड में आपके क्लिक करनी चाहिए, जैसे कि मैंने एक क्वेश्चन में भी बताया था कि हमारा जो डिविडेंड था वो क्या था, 1 था, यानी 1 को 17 से डिवाइड कर रहे थे। तो जब कभी डिविडेंड ही हमारा रिमाइंडर आ जाए तो समझ लेना इसके बाद सारी चीज़ें फिर से रिपीट करने लगेंगी, क्योंकि 1 आ गया, फिर वही आप 2 जीरो लगाओगे, फिर 5 टाइम्स जाएगा 85 आएगा, सारी चीज़ वही रिपीट करेगी, क्योंकि 1 ही को डिवाइड करना स्टार्ट कर रहे थे, अब फिर रिमाइंडर 1 बच गया, अब फिर से 1 को डिवाइड करना है, तो वही कहानी आपकी फिर चलेगी। इसका मतलब अब इससे आगे बढ़ेंगे तो वही सारी डिजिट जो है वो रिपीट करेगी। तो वन अपॉन सेवनटीन को हम लिख सकते हैं zero point zero five eight eight two three five two nine four one one seven six four seven, और ये डेसिमल के बाद जो लिखा है सबके ऊपर पूरा बार लगेगा। तो जितने के ऊपर बार लगा है यानी ये वो डिजिट है जो कि बार बार रिपीट करेंगी। तो ये कितनी है पूरी काउंट कर लोगे तो आपको पता चलेगा ये 16 है। अब आप लिखोगे from here we can say that maximum number of digits in the repeating block of digit in the decimal expansion of one upon seventeen is 16। तो क्वेश्चन नंबर 5 हमारा हो गया। Question number 6, look at several examples of rational numbers in the form p by q. तो कुछ एग्जाम्पल rational number के आपको देखने हैं जो कि p by q के फॉर्म में हो, और जैसे कि rational number में होता है कि q 0 के बराबर नहीं होना चाहिए, p और q आपका इंटीजर होना चाहिए, और p और q में कोई भी कॉमन फैक्टर ना होना चाहिए 1 के अलावा, यानी ये अपने जो p by q है ना अपने लोएस्ट फॉर्म में हो, सिंपलेस्ट फॉर्म में हो, ये फर्दर और कट के छोटा ना हो सके। And having terminating decimal representation या एक्सपेंशन कह सकते हैं, यानी ये जो p by q है इसका जब decimal expansion निकालो तो वो डेसिमल टर्मिनेट कर जाना चाहिए, कहीं आकर एंड कर जाना चाहिए। Can you guess what property q must satisfy? तो इतना करने के बाद क्या आप गेस कर सकते हो कि q यानी जो डिनोमिनेटर है वो कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी जिसको सेटिस्फाई करना मस्ट है, ज़रूरी है, यानी q के अंदर वो प्रॉपर्टी होनी ही चाहिए। सिंपल सा हमसे क्वेश्चन में कह रहा है कि एक p by q लो जो कि अपने लोएस्ट फॉर्म में हो, इसका decimal expansion आपका टर्मिनेटिंग होनी चाहिए। तो ये जो q है उसके अंदर ऐसी क्या प्रॉपर्टी है जो कि मस्ट है, होनी ही चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ऐसे फ्रैक्शन उठा लेंगे जो कि अपने लोएस्ट फॉर्म में हो और उनका decimal expansion टर्मिनेटिंग हो, फिर देख लेंगे क्यू में ऐसा क्या खास बात है जो कि सभी के अंदर है, क्योंकि सभी के अंदर है तभी तो वो ज़रूरी है, तभी सबके अंदर है। तो पीछे एग्जाम्पल आपके दिया हुआ है और ऊपर हमने क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर भी कुछ फ्रैक्शन देखे थे जिनके जो डेसिमल है वो टर्मिनेटिंग थे, तो उसी को थोड़ा ले लेते हैं हम। जैसे पीछे एग्जाम्पल में आपको दिया है सेवन अपॉन एट, इसका decimal expansion आपका टर्मिनेटिंग होता है। वन अपॉन टू हो गया, वन अपॉन टू क्या होता है 0.5, यानी देखो 0.55 पे आगे टर्मिनेट हो गया, एंड हो गया, आगे नहीं चल रहा है, ठीक है। इसी तरह से फर्स्ट वाले क्वेश्चन में आपको थर्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड दिया हुआ है, लेकिन जैसा कि हमसे कह रहा है कि इसमें जो कॉमन फैक्टर है वो सिर्फ 1 होना चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं होना चाहिए, यानी अपने लोएस्ट फॉर्म में हो, और थर्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड अपने लोएस्ट फॉर्म में नहीं है और ये छोटा हो सकता है, यानी इसको 2 से डिवाइड कर लो तो 18 आ जाएगा, ये आपका 50 हो जाएगा, टू नाइन ज़ार एटीन और ट्वेंटी फाइव, तो नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव हम लिख सकते हैं, तो इसको छोटा बना लेंगे हम नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव। इसके अलावा आप चलो हम थ्री अपॉन टेन ले लेते हैं, थ्री अपॉन टेन क्या होता है जीरो पॉइंट थ्री, ये भी टर्मिनेटिंग है, और हम ले लेते हैं वन अपॉन फाइव, वन अपॉन फाइव आपका जीरो पॉइंट टू होता है, ये भी टर्मिनेटिंग है। तो ये हमने कुछ 5 एग्जाम्पल ले लिए।
आप ऊपर लिख लेना following are some rational numbers having terminating decimal expansions. अब इसकी जो वैल्यू है वो भी आप लिख लेना। सेवन अपॉन एट हमारा होता है zero point eight seven five, one upon two होता है zero point five, nine upon twenty five होता है zero point three six, nine upon twenty five basically हमारा क्या था थर्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड, तो जीरो पॉइंट थ्री सिक्स वैसे ही हो जाएगा। थ्री अपॉन टेन होगा हमारा zero point three, one upon five होगा जीरो पॉइंट टू। तो ये इसका decimal expansion भी हमने लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर है यानी क्यू की ही प्रॉपर्टी हमको चेक करनी थी, क्यू डिनोमिनेटर में है, उसका क्या करते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लेते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ कॉमन हमको देखने को मिल रहा है सब में। अब एट को हम लिख सकते हैं टू की पावर थ्री, इसी तरह वन अपॉइंट टू है डिनोमिनेटर में टू है, टू को हम लिख सकते हैं टू की power one, nine upon twenty five, twenty five जो डिनोमिनेटर में है उसको हम क्या लिख सकते हैं फाइव की पावर टू, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव होता है, और थ्री अपॉन टेन, टेन को हम क्या लिख सकते हैं two multiply by five, two five से टेन होता है तो टू की पावर वन, फाइव की पावर वन, इस तरह लिख सकते हैं। और वन अपॉन फाइव है, इस फाइव को हम क्या लिख सकते हैं फाइव की पावर वन। अब इन सारे डिनोमिनेटर के अंदर आप देखोगे तो या तो टू की पावर समथिंग आ रहा होगा, या फाइव की पावर समथिंग आ रहा होगा, या टू की पावर और फाइव की पावर समथिंग, ये दोनों आ रहा होगा। ये चीज़ आपको कॉमन देखने को मिल रही है, यानी डिनोमिनेटर का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो टू और फाइव के अलावा कुछ नहीं आ रहा, या तो सिर्फ टू आ रहा है, या तो सिर्फ फाइव आ रहा है, या टू और फाइव दोनों आ रहा है। ऐसा नहीं है कि टू और फाइव दोनों ही नहीं है, या इनके अलावा और कोई नंबर आ रहा है, ऐसा नहीं है। तो ये चीज़ हमको कॉमन देखने को मिल गई। अब यही चीज़ हम लिख देंगे, तो आप लिखोगे from the above examples we can say that, तो ऊपर के एग्जाम्पल्स हम ये कह सकते हैं that the prime factorization of Q, यानी क्यू जो डिनोमिनेटर में है उसका अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें हैज ओनली पावर्स ऑफ टू और पावर्स ऑफ फाइव और बोथ। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा हो गया। Question number seven, write three numbers whose decimal expansions are non terminating non recurring. तो ऐसे तीन नंबर आपको लिखनी है जिनका decimal expansion नॉन टर्मिनेटिंग हो, यानी एंड ना करे, चलता चला जाए, नॉन रिकरिंग यानी दोबारा रिपीट ना करे, वो दोबारा रिकर ना करे, फिर से ना दिखाई पड़े, यानी रिपीट ना करे। तो नॉन रिकरिंग कहे या नॉन रिपीटिंग बात एक ही है, यानी चलता चला जा रहा है और जो नंबर्स है वो रिपीट नहीं कर रहे हैं। बेसिकली आपको इररेशनल नंबर लिखना है। तो देखो बहुत तरीके से हम लिख सकते हैं, लेकिन एक सिंपल तरीका जहां पर आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, लिखते चले जाना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आप क्या करना, लिखो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, ठीक है, डेसिमल के बाद टेन लिख दिया, फिर हंड्रेड लिख दो, फिर थाउजेंड लिख दो, टेन थाउजेंड लिख दो, यानी हर बार एक जीरो बढ़ाते चले जाओ तो कोई चीज़ रिपीट करती हुई नहीं दिखेगी, कोई सिस्टम नहीं बनना है कि पहले टेन था, हंड्रेड था, थाउजेंड था, टेन थाउजेंड था, कोई ऐसी सेट ऑफ डिजिट नहीं है जो कि रिपीट कर रही है। देखो बहुत तरीके से लिख सकते हो, लेकिन एक तरीका है। अब जहां जहां जैसे मैंने वन लिखा है ना, इसकी जगह टू लिख सकते हो, थ्री लिख सकते हो, four five six seven eight nine कुछ भी लिख सकते हो। तो इस तरह से बहुत सारे आपके नंबर बन जाएंगे। अब दूसरा तरीका ये, इस तरह से आप लिख सकते हो zero point two two zero, two two zero zero, two two zero zero zero, two two zero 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 zero, हर बार ऐसे जीरो बढ़ाते चले जाओ। तो बहुत तरीके से आपको करना है, यानी एक सिस्टम ले लो, उसमें कोई एक डिजिट बढ़ाते चले जाओ ताकि वो दोबारा रिपीट ना करे। अगर टू ट्वेंटी टू ट्वेंटी बार बार लिखते जाते तो रिपीट करता जाता, इसीलिए हमने एक ज़ीरो बढ़ाते चले जा रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको डॉट डॉट लगाते चले जाना है क्योंकि नॉन टर्मिनेटिंग है ना, हमको दिखाना है कि चलता चला जाएगा। तीसरा एक नंबर लिख लो, इसको भी ऐसे लिख सकते हो ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो वन, ठीक है, थ्री हंड्रेड वन लिख दिया। अब थ्री किसी को भी दो बार रिपीट कर दो, चाहे थ्री को अब दो बार कर दो या ज़ीरो को दो बार कर दो या वन को दो बार कर दो। चलो थ्री को ही दो बार कर देते हैं। पहली बार हमने एक थ्री लिया था, अब थ्री थ्री ज़ीरो वन कर दें। अब इसी थ्री को एक बार और बढ़ा देते हैं, three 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 zero one, three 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 zero one. तो अब यहाँ पैटर्न नहीं बनना है। अगर सिंपल हमारा थ्री हंड्रेड वन होता थ्री हंड्रेड वन ये हो गया, थ्री हंड्रेड वन ये हो गया, लेकिन बीच वाला ये थ्री खराब कर दे रहा सिस्टम को, लगातार होता तो चल जाता। इस तरह यहाँ थ्री हंड्रेड वन है लेकिन बीच में थर्टी थ्री आ जा रहा है, कोई सिस्टम रिपीट नहीं कर पा रहा है। इसमें भी ऐसे आप डॉट डॉट तीन ठो लगा दोगे। तो ये एक तरीका है लिखने का, आप किसी भी तरह लिख सकते हो। इसमें क्या है ना, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, बस एक डिजिट कोई पकड़ लिया आपने, उसी को बढ़ाते चले जाओ हर बार, और कुछ लिखने के बाद लास्ट में तीन डॉट लगा दो, काम हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा हो गया। Question number eight, find the three different irrational numbers between the rational numbers five upon seven and nine upon eleven. तो फाइव अपॉन सेवन और नाइन अपॉन इलेवन ये एक रैशनल नंबर है, इनके बीच इरेशनल नंबर्स आप बता दो। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इसका decimal expansion लिखना पड़ेगा और फिर उसके बीच में इरेशनल नंबर हम बहुत आसानी से लिख सकते हैं, क्योंकि सिंपल फ्रैक्शन देख के तो हम आइडिया नहीं लगा सकते ना कि ये किसके बीच में आएगा। पहले उसका decimal expansion करना पड़ेगा, क्योंकि डेसिमल के फॉर्म में हमको आसानी से दिख जाता है कि नंबर रिपीट कर रहे हैं कि नहीं, तो वहाँ से हम इरेशनल और इरेशनल का पता आसानी से लगा सकते हैं। तो फाइव को सेवन से डिवाइड कर लो, डेसिमल लगाना पड़ेगा, ज़ीरो बढ़ जाएगा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, यहाँ वन रिमाइंडर बचा। तो इस तरह से करते चले जाओगे तो एक टाइम आएगा रिमाइंडर आपका फाइव बचेगा। जैसे मैंने आपको बताया था एक क्वेश्चन में भी कि जिस नंबर को हम डिवाइड करना स्टार्ट कर रहे थे, जो हमारा डिविडेंड था फाइव पॉइंट सेवन था ना, फाइव को सेवन से डिवाइड कर रहे थे, किसी भी पॉइंट पे हमारा रिमाइंडर अगर वही आ जाए जो डिविडेंड था स्टार्टिंग में, तो इसका मतलब अब फिर से वही कहानी रिपीट करेगी, क्योंकि फाइव को सेवन से डिवाइड करना स्टार्ट कर रहे थे। अब ये जो फाइव आ गया है इसको सेवन से डिवाइड करोगे वही कहानी, जीरो लगाना पड़ेगा और सारी चीज़ वही चलेगी। इसका मतलब इस पॉइंट पे आके जो क्वोशेंट है वो रिपीट करना स्टार्ट कर देगा। तो बस इससे आगे हम नहीं चलेंगे। अब चलिए नाइन अपॉइंट इलेवन को भी कर लेते हैं। यहाँ भी डेसिमल लगा के जीरो बढ़ा देंगे, इलेवन एट ज़ा एट्टी एट, टू रिमाइंडर बचेगा, जीरो बढ़ा देंगे, फिर वन टाइम्स जाएगा तो इलेवन आ जाएगा, माइनस करें रिमाइंडर हमारा नाइन आ गया। तो देखो नाइन को हम डिवाइड करना स्टार्ट करे थे और नाइन आ गया, इसका मतलब अब फिर से सारी कहानी रिपीट करेगी। अब ये छोटे में हो गया तो एक आध दो स्टेप और लिख के दिखा सकते हो कि जैसे हम यहाँ जीरो बढ़ा दें तो वही होगा, इलेवन एट ज़ा एट्टी एट जाएगा, फिर ये टू बचेगा, ज़ीरो बढ़ा दिया, इलेवन वन ज़ा इलेवन माइनस करा तो हमारा नाइन आ गया। ठीक है, तो ये कहानी इस तरह से चलती चली जाएगी।
तो अब हमको पता चल गया कि ये जो हमारा फाइव अपॉन सेवन है वो एक्चुअली में zero point seven one four two eight five इसके ऊपर बार, क्योंकि यही चीज़ बार बार रिपीट करेगी, एंड नाइन अपॉन इलेवन क्या है, ज़ीरो पॉइंट एट वन बार। अब ये फाइव अपॉन सेवन में अगर ये फोर टू एट फाइव को हम हटा भी दें तो मोटा मोटा देखो ज़ीरो पॉइंट सेवन वन और ज़ीरो पॉइंट एट वन, इसके बीच में जो इरेशनल नंबर आ रहे हैं वो हमको देख लो, यानी ज़ीरो पॉइंट सेवन वन से ऊपर कुछ स्टार्ट करो, zero point seven two seven three इस तरह से करना है हमको। तो आप लिखोगे the three irrational numbers between five upon seven and nine upon eleven can be, यानी इसके बीच में ये कुछ जो हम लिखने वाले हैं ये हो सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे हो सकते हैं, अगर जो हम तीन लिख रहे हैं सिर्फ वही होते तो हम लिख देते कि इसके बीच में ये हैं। तो कैन बी का मतलब यही है कि ये हो सकते हैं, इसके अलावा और भी हो सकते हैं, लेकिन हमको तो थ्री ही लिखना है ना। तो अब देखो ज़ीरो पॉइंट सेवन टू इस तरह से स्टार्ट करते हैं। पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने बताया था कि रैशनल नंबर किस तरह लिखे जाते हैं। कोई दो या तीन डिजिट ले लो, एक बार आप ज़ीरो पॉइंट और फिर वो दो या तीन डिजिट जो आपने ली है वो लिख लो। जैसे ज़ीरो पॉइंट सेवन टू हमने लिख लिया। अब इसमें क्या करो, चाहे तो एक ज़ीरो भी लगा दो, हर बार कोई एक डिजिट को पकड़ लो, उसको रिपीट करते चले जाओ। जैसे चलो हम ज़ीरो ना लगाते हैं, यही इतना ही काम करते हैं, ज़ीरो पॉइंट सेवन टू है ना, तो चाहे तो सेवन को रिपीट कर लो, चाहे तो टू को रिपीट कर लो, हर बार एक बढ़ाते जाओ। तो हम यहाँ पर चलो टू को रिपीट कर लेते हैं, सेवन टू है ना, फिर से हम सेवन टू लिखेंगे, लेकिन एक और टू लगा देंगे, टू को रिपीट कर रहे हैं ना, फिर से हम लिखेंगे सेवन टू, और अब इस बार दो हमने लगा दिया, यानी पहली बार एक टू था, दो टू आ गया, तीन टू आ गया, सेवन टू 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 टू। तो अब देख रहे हो कुछ रिपीट नहीं कर रहा है, हर बार एक बढ़ता चला जा रहा है, तो वही चीज़ कहाँ रिपीट हुई, एक बढ़ गया ना। इसी तरह से चलो ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव ज़ीरो लगा देते हैं। अब ये तीन डिजिट ले लिए हैं, इसमें चलो ज़ीरो को बार बार रिपीट करते जाते हैं, तो सेवन फाइव एक ज़ीरो था, अब दो ज़ीरो लगा दिया, सेवन फाइव दो ज़ीरो था, तीन ज़ीरो हमने लगा दिया, सेवन फाइव तीन ज़ीरो था, चार ज़ीरो लगा दिया। कोई डिजिट पकड़ लो, उसी को बार बार बढ़ाते चले जाओ हर बार। अब थर्ड वाले में चलो ये ज़ीरो पॉइंट एट वन है ना, तो ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो तो ले सकते हैं हम, ज़ीरो पॉइंट एट वन से कम ही है एटी। अब एट को रिपीट करते जाते हैं, एट एट ज़ीरो, अब फिर से तीन बार एट लिख देंगे और एक ज़ीरो लगा देंगे, चार बार एट लिख देंगे और एक बार ज़ीरो लगा देंगे, डॉट डॉट डॉट। ये हमारी कहानी हो गई। इस तरह से आपको लिख के दिखा देना है। तो हमने decimal expansion निकाल लिया, तो आइडिया लग गया किसके किसके बीच में हमको देखना है। और फिर जैसे कि मैंने आपको सिखाया रैशनल नंबर किस तरह लिखा जाता है, बहुत आसानी से आपने सारी चीज़ें लिख ली। क्वेश्चन नंबर एट हमारा हो गया। Question number nine, classify the following numbers as rational और इरेशनल्स। तो यहाँ पर जो आपको नंबर्स लिखे हुए हैं, कौन से रैशनल है कौन से इरेशनल आपको बताने हैं। पहले रैशनल कंडीशन समझ लो। एक तो वो कि टर्मिनेट कर जाए, एंड कर जाए कहीं जाके। अगर टर्मिनेट नहीं कर रहा है तो उसके कुछ सेट ऑफ डिजिट रिपीट करने लगे तो भी रैशनल कहेंगे, ठीक है। नॉन टर्मिनेटिंग हो प्लस रिपीटिंग हो तो ये रैशनल हो गया। इरेशनल कंडीशन क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग, यानी टर्मिनेट भी ना करे, चलता चला जाए, प्लस नॉट रिपीटिंग या नॉट रिकरिंग, ना ही खत्म हो रहा है ना ही वो रिपीट कर रहा है, पता नहीं क्या चलता चला जा रहा है कहानी, तो वो हमारा इरेशनल होगा। अब चलिए फर्स्ट वाला है हमारा रूट ट्वेंटी थ्री। अच्छा, इरेशनल की एक और कंडीशन याद रखना कि जो नॉन परफेक्ट स्क्वायर्स होते हैं वो भी आपके इरेशनल होते हैं। जैसे आपका रूट फोर है तो ये तो परफेक्ट स्क्वायर है, इसकी वैल्यू सिंपल आपका टू आ जाएगी। लेकिन अगर हम रूट टू की बात कर लें तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, यानी किसी नंबर का स्क्वायर नहीं है, किसी इंटीजर का स्क्वायर नहीं है। तो रूट ट्वेंटी थ्री ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अब रीज़न लिखने को तो आपसे कहा नहीं, लेकिन रीज़न मैंने आपको बता दिया था कि समझे रहो। Root twenty three is irrational. Second वाला है रूट टू ट्वेंटी फाइव। अब टू ट्वेंटी फाइव क्या है, फिफ्टीन का स्क्वायर होता है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, फिफ्टीन आ जाएगी। तो सिंपल आप लिख दोगे इट इज़, अब फिफ्टीन आ गया तो ये तो रैशनल है, इट इज़ रैशनल. थर्ड वाला है zero point three seven nine six, तो ये देखो टर्मिनेट कर जा रहा है, एंड कर जा रहा है, तो टर्मिनेटिंग है तो क्या होगा, रैशनल होगा। It is terminating therefore rational, या चाहो तो इट इज़ टर्मिनेटिंग ना भी लिखो। फोर्थ वाला है seven point four seven eight four seven eight dot dot dot. यहाँ देख सकते हो ये जो फोर सेवन एट है, फिर से फोर सेवन एट आ गया, डॉट डॉट लगाया नहीं, ये रिपीट करता चला जाएगा। तो टर्मिनेट तो नहीं कर रहा है, एंड नहीं कर रहा, लेकिन रिपीट कर रहा है। तो रैशनल कंडीशन एक और मैंने क्या बताई थी कि नॉन टर्मिनेटिंग यानी एंड नहीं कर रहा, चलता चला जा रहा है लेकिन रिपीट कर रहा है। तो इसको आप सिंपल लिख दोगे seven point four seven eight bar, it is non terminating repeating therefore rational. Fifth वाला देखो one point one zero one zero zero one zero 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 one zero zero zero, हर बार क्या हो रहा है, जीरो एक बढ़ता चला जा रहा है, तो एक बढ़ता चला जाएगा तो कहाँ से रिपीट होगा, वही चीज़ वापस कहाँ से आ पाएगी, बढ़ ही रहा है वो तो। और फिर आपके डॉट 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 भी लगा है, नहीं चलता चला जाएगा इसी तरह से। तो ये टर्मिनेट नहीं कर रहा, कहीं एंड नहीं कर रहा है और रिपीट भी नहीं कर रहा है। तो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग किसकी कंडीशन होती है, इररेशनल की, तो आप यही लिख दोगे it is non terminating non repeating therefore irrational. First वाले में अगर आपको रीजन लिखना हो तो लिख सकते हो because twenty three is not a perfect square. तो फर्स्ट वाला आपका इररेशनल है, सेकंड वाला रैशनल है, थर्ड वाला आपका रैशनल है, फोर्थ वाला रैशनल है और फिफ्थ वाला इररेशनल है। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा हो गया और इसी के साथ ही एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो गई।
class 9 की और वीडियो देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मोर पे क्लिक कर देना है, फिर से मोर पे क्लिक कर देना है तो आपका डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखो मेरे व्हाट्सएप चैनल का लिंक है, तो उसको भी ज्वाइन कर लो ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। डोंट वरी, आपका नाम और फोन नंबर किसी को विजिबल नहीं होगा। फिर class 9 के लिए अच्छी बुक लेना चाहते हो तो उसका लिंक भी मैंने दे दिया है। अगर आपको स्टडी मटेरियल जैसे नोट्स वगैरह हो गया, एक्सरसाइज के सोल्यूशन हो गया वो चाहिए तो मेरी वेबसाइट है, वहाँ विजिट कर सकते हो। और नीचे class 9 maths की चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके लिंक पे आपको क्लिक करना है तो वो प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। इसके अलावा और भी जो सब्जेक्ट है उनके लिंक भी आपको मिल जाएंगे।